नमस्कार, द पब्लिक में आपका स्वागत। इस साल के अंत में गुजरात में विधानसभा के चुनाव होने हैं, जिसकी तैयारी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से और कांग्रेस पार्टी और जो क्षेत्रीय दल हैं उनकी तरफ से पहले ही शुरू की जा चुकी है। एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित और बड़े नेताओं के दौरे वहां पर लगवा रही है, अलग-अलग तरीके के कार्यक्रम आयोजित कर रही है, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस भी वहां पर अपने संगठन को मजबूत करने में लग गई है। गुजरात विधानसभा का चुनाव इस साल के अंत में होगा। हम आपको गुजरात की जो विधानसभा की शुरुआत है, जब से वहाँ के विधानसभा चुनाव की शुरुआत हुई तब से और अब तक के कई सारे पॉलिटिकल किस्सों के साथ साथ वहाँ के जो मुख्यमंत्री रहे हैं उनके बारे में आपको विस्तारपूर्वक अलग-अलग एपिसोड्स में बताते रहेंगे। बहरहाल आज हम आपको आज के अंक में बात होगी गुजरात के शुरुआत से और अब तक के राजनीतिक सफ़र की। साल 1947 में जब देश को आज़ादी मिली, जब देश आज़ाद हुआ, तो करीब 1950 तक देश में कई छोटे-छोटे जो राजा थे और छोटे-छोटे रियासतें थीं उनको मिलाकर के एक बार जो भारत देश बनाया गया था, जो विशाल भारत देश बना था वो था। उस समय गुजरात कोई प्रदेश नहीं हुआ करता था, बल्कि जो आज़ादी के पहले अगर देखा जाए तो आज़ादी के पहले गुजरात बम्बई प्रेसिडेंसी का हिस्सा हुआ करता था और जब भारत आज़ाद हुआ तो उसके बाद वो मुंबई का जो बम्बई राज था उसका हिस्सा बना। फिर उसके बाद उस जब भाषा के आधार पर अलग-अलग राज्य बनाए जाने की मांग बढ़ने लगी, उसके बाद फिर कई सारी प्रक्रियाएं हुई। भारत में अलग-अलग आयोग बना गए। एक आयोग ने रिपोर्ट दिया कि भाषाई राज्य पे, भाषाओं के आधार पर राज्य बनाना ठीक नहीं है। फिर दूसरा आयोग बनाया गया, फिर उसके आधार पे तमाम चीज़ें हुई। उन्नीस सौ तिरपन में फिर पहला राज्य पुनर्गठन आयोग बनाया गया। उसके बाद भारत में चौदह राज्य और नौ केंद्र शासित प्रदेश उस पुनर्गठन आयोग के रिपोर्ट के आधार पर बनाए गए। इसके बाद उस समय भी गुजरात प्रदेश नहीं बना था, गुजरात तब भी मुंबई का ही हिस्सा था। फिर जब महागठ महागुजरात बनाए जाने का एक आंदोलन शुरू हुआ, उस आंदोलन के परिणाम स्वरूप 1960 में मुंबई के दो हिस्से हुए और एक गुजरात राज्य बना और दूसरा महाराष्ट्र को राज्य बनाया गया। महाराष्ट्र के बाद फिर मुंबई उसकी राजधानी बनी, उसको लेकर भी तमाम सारे किस्से हैं, बहुत सारे उसको लेकर भी, भी तमाम विवाद हुआ था, बड़ी हिंसा भी हुई थी उसको। हालांकि फिर 1960 में गुजरात बना, 1960 में गुजरात का चुनाव हुआ। 1960 के इस चुनाव में गुजरात में विधानसभा की 132 सीटें थीं।
132 सीटों के लिए जो चुनाव हुआ उसमें 112 सीटें कांग्रेस के खाते में आई। कांग्रेस यहाँ पे 112 सीटें जीतने में कामयाब रही और पहली सरकार यहाँ पे कांग्रेस की बनी थी। जीवराज नारायण मेहता यहाँ पहले मुख्यमंत्री बने थे। 1 मई 1960 को इन्होंने बतौर गुजरात के पहले मुख्यमंत्री के अपना शपथ ग्रहण किया। जो जीव नारायण जो जीवराज मेहता थे वो कुछ समय के लिए महात्मा गांधी के डॉक्टर रहे थे। फिर मेहता की जो ये सरकार थी वो 18 सितंबर उन्नीस तक चली, वो उन्नीस तक वो मुख्यमंत्री रहे। इसके बाद फिर कांग्रेस ने बलवंत राय मेहता को मुख्यमंत्री बनाया। बलवंत राय मेहता जो थे वो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। इसके अलावा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का जो उनमें जो उनका योगदान रहा, जो उनका कॉन्सेप्ट था, उसके कारण उनको पंचायती राज का वास्तुकार माना जाता था। फिर इसके बाद कांग्रेस ने यहाँ पर करीब 1975 तक उसे लगातार सफलता मिली। फिर तीसरे जो मुख्यमंत्री रहे हितेश देसाई मुख्यमंत्री बनाए गए। हितेश देसाई मुख्यमंत्री बने, उनके समय में दंगा भी भड़का था। बलवंत राय मेहता मुख्यमंत्री रहते हुए ही उनका निधन हुआ था। 1965 में जब भारत पाकिस्तान का युद्ध चल रहा था, उस वक्त एक जब ये एक दौरे पर थे, ये कच्छ जा रहे थे, कच्छ के अपने दौरे पर थे, उसी समय पाकिस्तान के लड़ाकू विमान से इनके प्लेन पे अटैक हुआ और ये उस दुर्घटना में मारे गए थे। इसके बाद फिर 1975 तक यहाँ पर कांग्रेस का राज चला। उसके बाद इमरजेंसी लगाई गई। इमरजेंसी के दौर में जब इमरजेंसी का दौर खत्म हुआ तो इमरजेंसी के दौरान यहाँ पे माधव सिंह सोलंकी कांग्रेस के बड़े नेता के तौर पर उभरे। फिर जब जो समीकरण इमरजेंसी के बाद बने उसमें फिर माधव माधव सिंह सोलंकी ने अपनी सरकार बनाई, मुख्यमंत्री बने वो कांग्रेस के। उसमें फिर जब कांग्रेस का बंटवारा हुआ तो उसके कांग्रेस के बंटवारे ने भी गुजरात में कई सारे नए समीकरण बनाए, कई नए नेताओं का जन्म इस बंटवारे के बदौलत ही हुआ था। माधव सिंह सोलंकी ने गुजरात में एक जब इंदिरा की कांग्रेस और कांग्रेस का बंटवारा हुआ तो ये इंदिरा के साथ रहे। फिर उस समय इन्होंने खाप जो थ्योरी थी उसको ये सामने लेकर के आए थे। इन्होंने इंदिरा गांधी के साथ मिल करके जो क्षत्रिय, हरिजन, आदिवासी और मुसलमान, इनको जोड़ने का काम किया था। जो कांग्रेस पार्टी के मूल वोटर थे सवर्ण, उनको इन्होंने इनके उनको ही बजाय इन जातियों को प्राथमिकता दी अपने साथ जोड़ने में और इनको अपने साथ जोड़ करके इन्होंने फिर सरकार बनाई। फिर उसके बाद फिर इनकी सरकार रही उन्नीस सौ पचासी तक, फिर उन्नीस सौ पचासी के बाद से यहाँ पे और कुछ समीकरण बदले, जो नए समीकरण पैदा हुए उसमें फिर कांग्रेस को अपनी सत्ता खोनी पड़ी। बाबरी मस्जिद का कांड हुआ। बाबरी मस्जिद के कांड के बाद जनता दल और जो भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन था वो लंबे समय तक नहीं चल पाया। फिर ये दोनों दल अलग अलग हो गए। भारतीय जनता पार्टी बाबरी मस्जिद आंदोलन के बाद इस राज्य में मजबूत हुई। उधर केशुभाई पटेल को आगे बढ़ा करके जो इसको पार्टी को पहले ही फायदा मिल चुका था, फिर पटेलों को एक मंच पर लाने का लाभ उठाते हुए भारतीय जनता पार्टी ने गुजरात में अपनी सरकार बनाई। केशुभाई पटेल मुख्यमंत्री बने। केशुभाई पटेल के बाद फिर 2001 में नरेंद्र मोदी के युग की शुरुआत हुई। नरेंद्र मोदी यहाँ पे मुख्यमंत्री बने, फिर तेरह साल करीब वो मुख्यमंत्री रहे। इसके अलावा जब नरेंद्र मोदी के मुख्यमंत्री बनने के बाद फिर भारतीय जनता पार्टी की राज्य में स्थिति बदल गई। अब तक यहाँ पर सत्रह मुख्यमंत्री बन चुके हैं। अब नरेंद्र मोदी तेरह साल मुख्यमंत्री रहे, फिर उसके बाद देश के प्रधानमंत्री हो गए, फिर उसके बाद आनंदीबेन पटेल यहाँ पे मुख्यमंत्री बनी, फिर विजय रूपाणी दो बार मुख्यमंत्री बने और विजय रूपाणी के बाद जो 2017 में विधानसभा के चुनाव हुए थे उसमें उन्होंने वो भाजपा उनके चेहरे पर चुनाव लड़ी। 2012 का जो चुनाव था उसमें 115 सीटें भारतीय जनता पार्टी के खाते में आई थी और इकसठ सीटें कांग्रेस पार्टी के खाते में गई थी। वहीं जो 2017 का चुनाव था, 2017 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के खाते में निन्यानवे सीटें आई, जबकि कांग्रेस पार्टी के खाते में 77 सीटें गई। यानी भारतीय जनता पार्टी की सीटें घटी इस चुनाव में और कांग्रेस की, कांग्रेस को उसका फायदा मिला। विजय रूपाणी दूसरी बार मुख्यमंत्री बने थे। फिर उनके बीच कार्यकाल में 13 सितंबर 2021 को उनको मुख्यमंत्री पद से हटाया गया। इसके बाद फिर भूपेंद्र भाई पटेल को मुख्यमंत्री पद सौंप दिया गया और मुख्यमंत्री फिलहाल भूपेंद्र भाई पटेल मुख्यमंत्री हैं, जबकि वो पहली बार विधानसभा का चुनाव जीते थे, पर वो संगठन के करीबी माने जाते हैं, इस नाते उनको मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठाया गया। अब जो हालिया राजनीति है उसमें तमाम सारे बदलाव हो चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी को अगर दो पिछले दो चुनावों का आकलन किया जाए तो भारतीय जनता पार्टी की सीटें घटी हैं। बीच उसमें कार्यकाल में मुख्यमंत्री बदलना पड़ा, जबकि उसके पहले तेरह साल लगातार नरेंद्र मोदी अकेले मुख्यमंत्री रहे थे। अब देखने वाली बात होगी कि आगामी चुनाव में भारतीय जनता पार्टी किस रणनीति पे वहां चुनाव लड़ती है। साथ ही साथ गुजरात की राजनीति में अब हार्दिक पटेल की एंट्री हो चुकी है। 2017 के चुनाव में उन विधानसभा के जब चुनाव हुए तो उस समय वो कांग्रेस पार्टी में थे और कांग्रेस पार्टी को उसका फायदा दिखा। अगर माना जाए तो कांग्रेस पार्टी को उनका उसका फायदा मिला था। अब हालांकि वर्तमान समय में हार्दिक हार्दिक पटेल खुद ये बात कह चुके हैं कि कांग्रेस पार्टी में उनकी बात नहीं सुनी जा रही है। जिस उद्देश्य से उनको लाया गया था वो उद्देश्य की पूर्ति कांग्रेस पार्टी नहीं कर रही है। ना तो उनसे, ना तो उनको मीटिंगों में बुलाया जाता और ना ही उनसे किसी तरीके की सलाह ली जाती है। ऐसी परिस्थिति में कांग्रेस पार्टी की रणनीति भी बेहद अजीब सा चौंकाने वाली बात होती है कि आप हार्दिक पटेल को, पटेल आंदोलन से, पाटीदार आंदोलन से निकले व्यक्ति को आप एक बार राज्य में अपनी पार्टी में शामिल कराते हैं। अगर उनके दावों को सच माना जाए तो उनके हिसाब से पार्टी के, के लिए फ़ायदेमंद भी साबित होते हैं और पर अब वो साइडलाइन हो गए। यही नहीं, जो गुजरात में पार्टी के लिए राष्ट्रीय स्तर के बड़े नेताओं में शुमार अहमद पटेल जो अब नहीं रहे, उनके बेटे फैजल पटेल भी पार्टी छोड़ने की धमकी दे चुके हैं। वो कह चुके हैं कि मैं पार्टी छोड़ सकता हूँ। उनकी अरविंद केजरीवाल से मुलाकात भी हुई थी, वो फोटो भी सोशल मीडिया पे खूब वायरल हुई थी। इसके अलावा हार्दिक पटेल जो हैं, हार्दिक पटेल को भी आम आदमी पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने आम आदमी पार्टी में, आम आदमी पार्टी ज्वाइन करने के लिए बोला था, उनको इनवाइट किया था कि आप आम आदमी पार्टी में आए। अब देखना होगा कि कांग्रेस अपनी कौन सी रणनीति अपनाती है, कांग्रेस हार्दिक पटेल को पार्टी में रख पाती है या नहीं। इसके अलावा नरेश पटेल का नाम खूब चल रहा है। नरेश पटेल को भारतीय जनता पार्टी अपने खेमे में ले जाने में लगी हुई है, तो वहीं कांग्रेस पार्टी भी उनके साथ लगातार संपर्क में बनी हुई है। बहरहाल ये इतिहास गुजरात के शुरुआत की बात है। गुजरात के शुरुआत से अब तक का ये एक संक्षिप्त इतिहास है, कब से राजनीति शुरू हुई और किस तरफ गई। कांग्रेस पार्टी से शुरू होकर के और भारतीय जनता पार्टी तक की ये राजनीतिक सफर है गुजरात का। अब लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी गुजरात के सत्ता में है। गुजरात मॉडल की खूब बात होती है पूरे देश में, विकास की बात जब भी होती है भारतीय जनता पार्टी हर जगह गुजरात मॉडल को प्रेजेंट करती है, गुजरात मॉडल की बात करती है। उसके हिसाब से गुजरात में खूब विकास हुआ है। अब देखना यह होगा कि जब नरेंद्र मोदी को गुजरात से बाहर निकले हुए इतना समय हो गया तो वहाँ पे वो चीज़ें कैसे भारतीय जनता पार्टी क्या इस चुनाव में उसको मेंटेन रख पाती है, क्योंकि पिछले दो चुनाव में उसका वोट, जो उसकी सीटें हैं वो घटी हैं, बड़ा एक अंतर आया है उन सीटों में। चौदह चौदहवीं विधानसभा का कार्यकाल पूरा होने जा रहा है, पंद्रहवीं विधानसभा के लिए चुनाव इस साल के अंत में होने हैं। बहरहाल अब चूंकि जो छोटे दल हैं, जो क्षेत्रीय दल हैं, वो उनकी भूमिका गुजरात प्रदेश के अंदर अभी तक जो देखने को मिली है वो केवल भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी के वोटों को, जो उनका वोट है उसको बांटने का ही एक उसने काम किया है। कोई बड़ी सफलता मिलती हुई वहां पर नहीं दिखी है। दो ही मुख्य दल जो कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच में सीधे वहां पे चुनावी टक्कर होती है। अब चुनाव इस साल के अंत में होंगे, देखा जाएगा कि पंद्रहवीं विधानसभा में जो वोटर्स हैं वो भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते हैं या फिर कांग्रेस के साथ जाते हैं, भारतीय जनता पार्टी फिर से सत्ता में लौटती है या नहीं। बहरहाल अगली अब हम आपको गुजरात विधानसभा के चुनाव तक आपको गुजरात के राजनीति के बारे में एक एक कर कई सारे किस्से सुनाते रहेंगे। बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए आप हमारे जो फेसबुक पेज है उसको लाइक करिए, यूट्यूब का जो चैनल है हमारा उसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन भी दबा लीजिए जिससे हमारा नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचता रहे। धन्यवाद।